आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, हम आज बात करेंगे आईसीएमआर की मेल कॉन्ट्रासेप्टिव की। Personality development का course बहुत ही शानदार है हमारा, आप ज़रूर अवेल करें। तो तीन सौ रुपये का course है, बाईस लेक्चर्स और ज़बरदस्त course है, मज़ा आ जाएगी आपको, ठीक है। तो ICMR male contraceptive 99% effective है, ये एक Report में दावा किया गया है। बहुत अच्छी बात है। Indian Council of Medical Research. Azoospermia, absence of viable sperm in the semen, ठीक है। Sperm makes the woman pregnant, आपको पता ही है। और जो हमारे टेस्टीज हैं उससे स्पर्म प्रोड्यूस होते हैं। स्पर्म बेसिकली टेस्टीज और आपका जो प्रोस्टेट होता है वहां से। प्रोस्टेट कैंसर मर्दों में बहुत कॉमन है, बहुत सारी इंफ्लेमेशन प्रोस्टेटिस हो जाता है काफी। तो यहां पे हमारे पास क्या ऑप्शन है? मेल्स, देखिए औरतों के पास ऑप्शंस हैं, औरतों की पिल्स आती हैं, वो लेती है तो प्रेगनेंसी रुक सकती है। बट मेल्स के पास एक तो ऑप्शन है कॉन्डम, राइट, दूसरा है वेसेक्टोमी, जिसको नसबंदी बोला जाता है। कॉन्डम ठीक है, है ना, बट वेसेक्टोमी एक परमानेंट सोल्यूशन है। 1975 में जब इमरजेंसी लगी थी तो बहुत लोगों की नसबंदी की गई थी कि पॉपुलेशन पे रोक लगानी है। तो ये ज्यादातर वायबल नहीं होता है। अभी बच्चा पैदा करने का मन नहीं, क्या पता बाद में हो जाए, you don't know, you never know. तो ये ज्यादातर लोग नहीं कराते हैं वेसेक्टोमी, नसबंदी जिसको बोलते हैं। तो अब मर्दों के लिए एक पिल जो है वो बना दी है, एक इंजेक्शन बना दिया है, जिसको लगाने से 99% रिजल्ट आते हैं। 303 पार्टिसिपेंट्स के ऊपर यह एक्सपेरिमेंट किया गया, रिसुग नाम है, ठीक है। और जो ओवरऑल एफिकेसी है वो 97.6% है एजोस्पर्मिया, और इसके बिना 99% तक आपको प्रेगनेंसी हो सकती है, यानी कि 99% तक, यानी कि आपकी प्रेगनेंसी रोक ही लेगी, बट फिर भी 1% तो चांस है, बट कोई बात नहीं, ठीक है। आपको पता ही है कि ना कि हम 4000 बच्चों को जन्म दे सकते हैं। When you ejaculate, जितने स्पर्म निकलते हैं ना, 100 मिलियन स्पर्म्स निकलते हैं, इतने सारे सेल्स। तो आप समझ सकते हो इंसान का सीमेन इतना खतरनाक होता है। और कहते हैं ना कि बहुत एक मिथ है ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य। देखो ब्रह्मचर्य फॉलो करो, ये एक एनर्जी है, लेकिन थोपना नहीं चाहिए। अगर आपने जबरदस्ती फॉलो किया तो आपके लेने के देने पड़ जाएंगे, समझ रहे हो, पागल हो जाओगे।
ब्रह्मचर्य अपनी इच्छा से होना चाहिए। जब आपको लगता है कि हाँ अब सही वक्त आ गया है, this is the right time कि अब मुझे जबरदस्ती देख दाख के नहीं, भाई वैसे भी जो आपका सीमेन है, जो स्पर्म है, वो प्रोड्यूस होते ही रहेगा। अगर आप उसको वैसे भी नहीं मास्टरबेट नहीं या नहीं इजैकुलेट करोगे तो वैसे भी वो 10-15 दिन में अपने आप निकल जाता है। लेकिन हमेशा याद रखना कि कभी भी ब्रह्मचर्य बहुत ही जबरदस्त टेक्निक है, नो डाउट, बट उसको थोपना नहीं है। थोपोगे तो गए काम से। आजकल बहुत ज्यादा मिथ्स, फर्जी की बातें, अरे ब्रह्मचर्य ये एक एनर्जी है जो ऊपर जाती है, भाई ठीक है, लेकिन ये कभी भी थोपो नहीं, जबरदस्ती इसको ब्रांड मत करो, ब्रांड मत बनाओ, फैलाओ नहीं जबरदस्ती कि नहीं भैया ये कर लो इससे सुपर ह्यूमन हो जाओगे, ऐसा कोई भी साइंटिफिक रिकॉर्ड नहीं हमारे पास। दूसरी चीज ये है कि इसको क्या होता है ना, मैं आपको बताता हूं, जब आप भगवान की तरफ जाते हो, जब आप परमात्मा की तरफ जाते हो और जब आप ध्यान में विलीन होते हो ना, तो वो जो आपको ऑर्गेस्मिक, जो ऑर्गेस्म आपको मिलता है, आपको एक सेकंड का मिलता है जब आप फिजिकली इन्वॉल्व होते हो या मास्टरबेट करते हो, ठीक है, औरतों का लंबा रहता है, वो आपको मिलेगा चौबीसों घंटे, उस तरीके, उससे हंड्रेड टाइम्स वो एक मिस्टिक एक्सपीरियंस होता है, समझ रहे हो? तो ये चीज जो है it is very very important, ध्यान दीजिएगा, राइट। और इसको बंद करो, ठीक है। तो ये है हिसाब किताब। तो अब हम क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते हम। तो यहां पे बस इतना समझिए कि आपको अपने हिसाब से चलना है, किसी और के हिसाब से नहीं चलना है, ओके। जब आपको लगे, क्योंकि फिर आपको मन ही नहीं करता है, जब आप ध्यान में विलीन होते हो, आपको सिर्फ एक ही आपका गोल होता है ना कि जितना ज्यादा इस यूनिवर्स को जाने, फिर आपको अपने आप ही वो ब्रह्मचर्य आ जाता है। जबरदस्ती ब्रह्मचर्य पे नहीं जाना चाहिए। तो ये चीज है। तो फीमेल पिल जो है इसको यूके में लॉन्च किया गया था, आपको बता दूं। और फीमेल पिल, females के पास पिल है, बट मेल पिल जो होती है उसकी एक तो सोसाइटल और कमर्शियल। सबसे पहली बात तो यह है कि जो औरतें हैं वो ज्यादा सजग रहती हैं। औरतें तो पिल्स ले लेंगी लेकिन आदमी पिल्स नहीं लेंगे, है ना। औरतों को लगता है कि आदमी शायद कभी भी अगर वो सेक्स करेंगे तो पिल्स लेके नहीं करेंगे, तो ये हमारे लिए। आदमियों में सजगता नहीं रहती, औरतों में रहती है, राइट। तो ये ओपिनियन पोल्स ये बताते हैं कि बहुत सारे आदमी जो हैं दे कंसिडर it एक पिल अगर मान लो कि अवेलेबल है, समझ रहे हो। और औरतें ट्रस्ट भी, जैसा कि हमने बताया कि रिलायबल का इशू है। यूके का जो सर्वे है एंग्लिया रस्किन यूनिवर्सिटी का 2011 में, इसमें 134 में से 70 यानी कि आधी से ज्यादा औरतों ने यह बोला कि भाई ऐसा है कि जो हमारे मेल पार्टनर है they will never ever take a pill.
ये चीज है। फिर उसके बाद कमर्शियल भी इसके दिक्कतें हैं। चैलेंजेस क्या होते हैं? एक तो स्पर्म प्रोडक्शन। भाई देखो जो फर्टाइल होता है, जो न्यू स्पर्म सेल होता है ना, वो लगातार टेस्ट, टेस्टीज आपका स्पर्म बनाता है और ये हमारी बॉडी के बाहर होता है, ठीक है, क्योंकि इसको ठंडा रहना जरूरी है। तो जो टेस्टीज है, टेस्टिकल्स, वो आपके स्पर्म लगातार बनाते रहते हैं। लड़कियों में ओवेरी होती है, है ना। तो अगर आप इसको ब्लॉक कर दें, हार्मोन लेवल को लोअर नहीं करेंगे तो इसके साइड इफेक्ट्स होंगे। आपने क्या किया, आपने इसको ब्लॉक किया है। आप एक चीज समझो कि अगर आप किसी को ब्लॉक कर रहे हो, किसी को रोक रहे हो, तो उसके साइड इफेक्ट्स होंगे कि नहीं। मतलब जैसा ब्रह्मचर्य का ही एग्जांपल लेते हैं, आपने बोला कल से सब बंद, पागल हो जाओगे। जिस चीज को आप रोकने की कोशिश करो वो और फटती है, समझ रहे हो। तो इसीलिए अगर कोई भी चीज आप रोक रहे हो तो बाद में जाकर और फटेगी। बेस्ट क्या है उसके बारे में एजुकेशन, अवेयरनेस, धीमे धीमे चीजें, या जो इफेक्ट है उसको कम करो। तो यहां पे ब्लॉक, ब्लॉक करना it is very dangerous. Hormone levels को कम करो ना, ताकि वो इच्छा ही ना जागे। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, ये आजकल बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, है ना। उसके बाद मूड डिसऑर्डर्स, ये सारे साइड इफेक्ट्स जो है ये रिलेटेड है, बट चूंकि रिसुग को प्रॉपरली टेस्ट किया गया है, साइड इफेक्ट्स कम देखे गए हैं यहां पे। एक बहुत बड़ी history, it's a very very long history. Male contraceptive, contraception की बात करें तो इसकी काफी लंबी और कलरफुल History है। एंशिएंट ग्रीस की बात करें तो सबसे पहले ये आए थे और इन्होंने बोला था कि आप टेस्टिस को गर्म करिए, तब यहां पे बोला गया था। बाद में बोला कि हाँ टेस्टिस को गर्म करने से एक्चुअल में, लेकिन दोस्तों उसकी, उसका कोई वो नहीं है, मतलब, अ, अभी तो हालांकि इसको मतलब कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जो ये हो, बहुत डेंजरस हो जाएगा। तो स्क्रोटम जो है, ठीक है, जिसमें टेस्टिस होती है, वो एक एयर कंडीशन की तरह है स्पर्म के लिए, ठीक है ना। स्पर्म को प्रोड्यूस होने के लिए आपके टेस्टिस को स्पर्म को, अ, प्रोड्यूस करने के लिए 3 से 4 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो कम चाहिए। आ, अंदर का जो टेम्परेचर है वो ज्यादा होता है, बाहर का कम होता है, ठीक है। तो एक नेचुरल एसी की तरह ये काम करता है ताकि आपका स्पर्म काउंट बना रहे, बच्चे जो है वो पैदा करते रहे, हो सके। तो अब यहां पे मेथड्स, मेल कॉन्ट्रासेप्शन के मेथड्स जो है वो 1956 में शुरू होने लगे थे, ठीक है। और यहां पे जो वोगली है उन्होंने डिस्कवर किया जो हीट बाथ में, मतलब एक हीट बाथ, एक ऐसी एक गरम, मतलब गरम पूरा एटमॉस्फेयर दिया गया, ठीक है। और वहां पे अगर 46.6 डिग्री सेल्सियस 45 मिनट तक अगर हर दिन इंसान बैठा रहे 3 हफ्ते तक, तो उनको 6 महीने की इनफर्टिलिटी मिल जाएगी।
तो ये तो डेंजरस है भैया, ऐसा करना नहीं वैसे कोई। तो अभी हमने क्या बताया कि अभी तो हमारे पास कॉन्डम्स है, ठीक है, जो कि 98% तक, कोई भी आपको 100% नहीं देगा, तो 98% तक अभी इफेक्टिव है। वेसेक्टॉमी से पूरा 99%, बट इसमें भी 1% चांस रहता है, बट स्टिल ये एक परमानेंट प्रोसेस है, ठीक है। अभी यहां पे सेफ इफेक्टिव मेथड्स है दो, हीट मेथड जो है they are never caught on, it is not recommended by the medical professionals, ठीक है ना, ये चीज है। तो RISUG basically it's a short for reversible inhibition of sperm, ठीक है। ये सर्जिकल वेसेक्टॉमी को, क्योंकि देखिए वेसेक्टॉमी नसबंदी में सर्जरी करनी पड़ती है, उसका रिप्लेसमेंट है, है ना। और इसका जैसा कि हमने बताया कि इसका इफेक्ट भी बहुत बढ़िया है, ये अच्छा खासा प्रेगनेंसी को भी रोकती है। 21 दिन बाद आपको इंजेक्शन लगेगा, 21 दिन बाद 77.2% जो 303 पार्टिसिपेंट्स थे, जो टेस्ट सब्जेक्ट थे, उन्होंने एजोस्पर्मिया रीच कर लिया, समझ रहे हो। साढ़े तेरह परसेंट ने ओलिगोजोस्पर्मिया यानी कि लो स्पर्म काउंट, भाई स्पर्म काउंट कम होगा तो बच्चे ही नहीं पैदा होंगे, सिंपल सी बात है। तो जो टोटल परसेंटेज है आप देख ही सकते हो 97.3% पे रहा ये। फेलियर क्या है? फेलियर काफी ज्यादा लो है, ठीक है ना। अब कभी-कभी होता है, हमने जैसा कि बताया कि कॉन्ट्रासेप्टिव भी फेल होते हैं, बट इसमें ऐसा नहीं है। क्लिनिकल जो एग्जामिनेशन हुआ, हमने साइड इफेक्ट्स की बात की, कोई बहुत ज्यादा इफेक्ट्स हमको देखने को नहीं मिलते हैं, समझ रहे हो। तो यहां पे यही बोला गया कि भाई जो प्रोस्टेटिस होता है, जब भी अगर मान लीजिए कि आप पेशाब कर रहे हो या आप टॉयलेट जा रहे हो और आपको बहुत ही जलन सी महसूस हो रही है, आपको ड्रॉप ड्रॉप आपका जो, अ, अ, टॉयलेट है वो निकल रहा है, या ऐसा लग रहा है कि कोई चीर रहा है आपके मेल पार्ट, जो आपका प्राइवेट पार्ट है, ठीक है, और बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल, आप सो नहीं पा रहे हो, आपके यहां पे स्पेशली दर्द हो रहा है लोअर एब्डोमेन में, इसका मतलब आपके प्रोस्टेट में कोई ना कोई दिक्कत है। तुरंत जाइए और इसको चेक करवाइए, ठीक है, और जाइए, क्योंकि ये इसको ये ज्यादातर मेल्स में होता है, ये मेल में ज्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि मेल में ही प्रोस्टेट होता है, तो इसीलिए इसको बिल्कुल भी बिल्कुल भी इसको दरकिनार ना करें, ठीक है। फिर एपिडेमाइटिस, अब ये भी यहां पे जो कॉइल्ड ट्यूब होती है ना, टेस्टिकल्स, भाई जो टेस्टीज होते हैं वो बहुत सारी ट्यूब से कनेक्टेड है और उन्हीं ट्यूब से स्पर्म जो है वो जाता है, वो एक रास्ता है स्पर्म के जाने का। अब अगर मान लीजिए कि यहां पे ये ट्यूब जो है ये फूल गई या इन्फ्लेम हो गई या डैमेज हो गई, तो ये भी एक बहुत बड़ा साइड, ये सारे साइड इफेक्ट्स जो हैं ये हो सकते हैं जो नया ड्रग है, ठीक है। यूरेथ्रेटिस, अगेन जो यूरेथ्रा होता है, जो आपका पीनस होता है, ठीक है, उसके जो ओपनिंग, तो वहां पे दिक्कत होती है, ठीक है। डाइसूरिया, बहुत ही पेनफुल यूरिनेशन, तो ये सारी चीजें जो है वो Report नहीं की गई हैं इस ड्रग के साथ, यानी कि ये साइड इफेक्ट्स जो है इसमें आपको नहीं देखने को मिलेंगे।
बयालीस परसेंट जो सब्जेक्ट है उनको स्क्रॉटल पेन हुआ, ठीक है, जब तीसरे दिन रिसुक इंजेक्शन लिया, यानी कि बहुत ज्यादा लोगों को नहीं, फोर्टी परसेंट को हुआ, ठीक है। अगर अब अगर, अ, फीमेल पार्टनर की बात करें तो जो सेक्सुअल पार्टनर्स है टेस्ट सब्जेक्ट, उनको कोई भी एडवर्स इफेक्ट देखने को नहीं मिला, ठीक है, जो भी स्टडी हुई फीमेल सब्जेक्ट को भी, तो ये बहुत अच्छी बात है। अब हम ये उम्मीद करेंगे कि ये जल्द से जल्द आ जाए, लेकिन अभी इसके और भी ट्रायल्स बाकी रहेंगे। और जैसा कि हमने बताया कि भले ही ये आ भी जाएगा ना, बट फिर भी यहां पे झिझक तो तब भी रहेगी। कोई अगर कह देगा लड़का कि अरे चलो फिजिकल इंटीमेट होते हैं, सेक्सुअली इन्वॉल्व होते हैं, मैंने तो पिल्स ले रखी है, तो पता नहीं कौन विश्वास करेगा। तो एक चीज तो ये है, या तो सामने लो या फिर तो एप्लीकेशन जो है ये दे दी गई है डीजीसीआई को कि परमिशन हमको दे दीजिए ताकि हम लाइसेंस इसका ले सके और इसको मैन्युफैक्चर कर सके। तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। इन चीजों पे बात होनी चाहिए दोस्तों, बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। मैंने क्या बताया, जैसे ओशो कहते थे ना, इन चीजों को जितना दबाओगे उतनी ही ज्यादा दिक्कत होगी, उतना ही ज्यादा फट के बाहर आएगा। तो Personality Development course को जरूर अवेल करें। Thank you so much.